राखी, तीज, जन्माष्टमी, गणेश जी, सारे बैक टू बैक त्यौहार अब लाइन से हैं। ऐसे में एकदम महंगी वाली मिठाई जो मार्केट में 400-500 रुपए किलो मिलती है, हलवाई वाली perfect recipe मैं आपको घर में बनाना बताती हूँ। इतनी जूसी बालूशाही, इतनी मुंह में घुल जाने वाली टेस्टी सी बालूशाही, देखिए कितनी अंदर से रसीली है ना। बिल्कुल perfect recipe आपके लिए लाऊंगी ताकि आप जो है घर में ही इतनी महंगी मिठाई को बनाकर एंजॉय कर सकें। और सबसे अच्छी बात है कि ये मिठाई जल्दी से ख़राब भी नहीं होती है।
Hello everyone, welcome to Roopali's kitchen cooking and baking. और मैं हूँ रूपाली और मेरे साथ मिलकर बनाते हैं ये मज़ेदार सी रेसिपी को। बट उससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि टाइम पे सारे नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए देखते हैं आज की रेसिपी कैसे बनाते हैं।
तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ये एक कटोरी ली है। आप जो भी मेज़रमेंट लें, नाप के लें। ये कटोरी मेरी लगभग होगी ढाई सौ से तीन ढाई सौ ग्राम के आसपास की होगी। तो मैं ये डेढ़ कटोरी ले रही हूँ लगभग, मतलब एक कटोरी और थोड़ा सा और मैदा लूँगी मैं, तो 300 ग्राम के करीब समझ लीजिए, तीन सौ साढ़े तीन सौ ग्राम के आसपास मैंने मैदा ली है। और ये मेज़रमेंट मैंने ले लिया है कटोरी से। और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर डालना है आपको, बेकिंग सोडा नहीं डालना है, याद रखिएगा। जो घर में खाने वाली चम्मच होती है ना नॉर्मल, उस चम्मच से मैंने एक चम्मच डाला है। अगर आपके पास मेज़रमेंट वाली स्पून है तो एक टी स्पून भर के आप डाल सकते हैं बेकिंग पाउडर। और इसके साथ ही देखिए एक छोटा कटोरी भरकर मैंने यहाँ पर डाला है घी। लगभग होगा ये पचास से सौ एम एल ग्राम के बीच में ही होगा। मतलब एक कटो, बड़ा कटोरी में मैंने एक छोटा कटोरी घी डाला है। तो घर की कटोरियों से आप मेज़रमेंट करेंगे तो आसानी से बना लेंगे, इसमें बहुत मुश्किल काम नहीं है। बस ये याद रखिएगा, मोइन अच्छे से दीजिए घी को, और घी का ही मोइन दीजिएगा, क्योंकि जो बालूशाही है भले आप तेल में उसको तलें, लेकिन मोइन जो है घी का दीजिए ताकि एकदम टेस्टी सी बालूशाही बनके तैयार हो। और इसमें एक चुटकी नमक भी डाल सकते हैं ताकि बालूशाही में अच्छे सा सौंधापन आ जाए। और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आपको सॉफ्ट डो लगाना है, बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं लगाना है और बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं करना है, मीडियम तरीके का डो लगाना है। बेसिकली हमें इतना पानी डालना है इसमें कि ये अच्छे से बाइंड हो जाए। हमें बहुत रफ डो लगाना है, स्मूथ नहीं करना है मसल मसल के, क्योंकि बालूशाही में लेयर्स तभी आती हैं, अंदर तक रस तभी एब्जॉर्ब होता है जब इसमें अच्छे से नीचे परतें होती हैं अंदर। और ये देखिए कितना सॉफ्ट डो है। बेसिकली जो हलवाई लोग होते हैं ना, वो उसमें इतना मोइन देते हैं घी का, तेल का, डालडे का, कि आपको है ना पानी की ज़रूरत ही नहीं लगती डो लगाने के लिए। बट हमने थोड़ा बहुत पानी डाल के इसे डो लगा लिया है। और अब पहले हम चाशनी बना लेते हैं जब तक डो हमने रेस्ट करने रख दिया है। तो लगभग यहाँ पे मैंने ली है 500 ग्राम के करीब आसपास शुगर लिया है। और इसमें हमने मतलब कटोरी से देखा जाए तो एक कटोरी और एक से थोड़ा और आधी कटोरी से थोड़ा ज़्यादा मैंने ली है शुगर और इसमें मैंने लगभग डेढ़ कटोरी करीब पानी डाला है। तो डेढ़ कटोरी शुगर है तो डेढ़ कटोरी ही आप पानी डालिए, क्योंकि जो बालूशाही की चाशनी होती है बहुत तार वाली गाढ़ी चाशनी नहीं होती है, हल्की चिपचिपी सी चाशनी आपको बनाना है। इसमें कोई बहुत ज़्यादा बड़ा काम नहीं है कि आपको बहुत परफेक्ट चाशनी चाहिए, हल्की चिपचिपी होनी चाहिए चाशनी आपकी, ताकि बालूशाही अंदर तक एब्जॉर्व कर सके। ये देखिए चिपचिपाहट आ रही है। इसमें मैंने फूड कलर भी डाल दिया, ऑरेंज वाला टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो। और इसमें मैंने लगभग आधा चम्मच नींबू का रस डाला है ताकि ये जो है क्रिस्टलाइज ना हो, जमे ना चाशनी बालूशाही के ऊपर, अंदर तक एब्जॉर्ब हो जाए। और यहाँ पर ये टोटली ऑप्शनल है, केवड़ा जल या गुलाब जल अगर आपके पास है तो आप मिठाई बनाते हैं चाशनी वाली तो उसमें थोड़ा सा आप एक दो ड्रॉप डाल देंगे तो आपकी खुशबू बहुत अच्छी आएगी मिठाई में से, बहुत अच्छी सी एक फ्रेश फ्लेवर आएगा। और मैं इसमें कुछ केसर के धागे भी डाल रही हूँ, आप चाहें तो कलर को स्किप करके सिर्फ केसर भी डाल सकते हैं। मैंने थोड़ा केसर और थोड़ा कलर डाल दिया है ताकि स्वाद और कलर दोनों ही आ जाएं, क्योंकि मुझे बनानी है एकदम मार्केट वाली रेसिपी आपको देनी है। अगर आप घर में बना रहे हैं तो कलर को टोटली स्किप कर देना। उसके बाद देखिए चाशनी बन गई है और यहाँ पर हमारा डो भी सेट हो गया, लगभग 10-15 मिनट हो गए हैं। और इसे हम चाकू की हेल्प से ना इक्वल पार्ट में काट लेते हैं परत बनाने के लिए। इसमें टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो डायरेक्ट भी इसकी लोइयाँ काट सकते हैं इस तरीके से। और मैं इसको बना देती हूँ दबाकर और ये दो परतें बन जाएंगी इस तरीके से। और बहुत अच्छे से आपको इस आ, मतलब हल्के से स्मूथ करके और इसे छोटी छोटी लोइयाँ काट लेनी है। ये बालूशाही तेल में जाने के बाद ना फूलती हैं, साइज़ में जस्ट डबल हो जाती हैं, इसलिए आप साइज़ जो है बालूशाही का अपने अकॉर्डिंग करिए। अभी मैं दिखाती हूँ आपको कि मैंने छोटी छोटी लोइयाँ काटी हैं गोल करके इस तरीके से, और वो जस्ट डबल हो गई थी साइज़ में। तो साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग रखिएगा। हाथ से इस तरीके से रफली प्रेस करके और बीच में आप राउंड इस तरीके से छेद कर लीजिए, या तो फिंगर की हेल्प से या तो आप किसी बेलन या कुछ भी स्ट्रॉ की हेल्प से आप छेद कर सकते हैं इस तरीके से। और बस आपको है ना बालूशाही बहुत ज़्यादा मसल के स्मूथ नहीं करनी है लोइयों को, इसमें जितनी भी परतें रहेंगी ना रहने दीजिए, क्योंकि इसी से परतें खुलती हैं बालूशाही की और रस जो है वो अंदर तक जाता है, बालूशाही अच्छे से सिकती है। इस तरीके से सारी लोई बना के मैं तैयार कर लूँगी। ये देखिए। और चलिए अब चलते हैं हम लोग कढ़ाई की तरफ। जब तक एक बैच फ्राई होने में टाइम लगता है तो तेल आपको एकदम हल्का गर्म रखना है। ये देखिए जब मैंने इसमें थोड़ा सा आटा डाला तो ये नीचे जाके बैठ गया है, बबल्स भी बहुत ज़्यादा नहीं आ रहे हैं, मतलब तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है, बिल्कुल हल्का ठंडा सा ही है आपको। और लो फ्लेम पर बालूशाही को डालना है। जब आप बालूशाही डालेंगे तो देख लीजिए इस तरीके के बबल्स आने चाहिए तेल में, बालूशाही नीचे बैठ जाएगी। यही सिम्टम्स होते हैं बालूशाही को अच्छे से अगर आपने सेका है तो बालूशाही बहुत बढ़िया बनके तैयार होगी, घर में अंदर से कच्ची भी नहीं रहेगी, बहुत क्रिस्पी और मुंह में घुल जाने वाली बनेगी। तो इस समय आपको इसे टच नहीं करना है।
मैंने बस चम्मच से हल्का सा हिला दिया है ताकि वो नीचे बैठे ना, नहीं तो एक तरफ बालूशाही में थोड़े से स्पॉट आ जाते हैं। आप चाहें तो कढ़ाई को इस तरीके से मूव भी कर सकते हैं। और देखिए तो कुछ देर बाद, लगभग दो से तीन मिनट बाद ये बालूशाही अपने आप तैर कर ऊपर आ जाएंगी और इसे आपको लो फ्लेम पर ही सेकना है। एक बैच फ्राई करने में आपको लगभग आठ से दस मिनट आराम से लग जाता है। और ये देखिए मैंने स्पून की फोक की हेल्प से हिलाया है इसको, बहुत ज़्यादा आपको चलाना नहीं होता है, बस हल्का हल्का सा आप पलटते रहिए बीच बीच में। और ये द, आठ से दस मिनट में सिक कर एकदम तैयार हो गई है। मैं चेक करी थी, एकदम खस्ता सी बन गई है ये। और इसे हम निकाल लेते हैं। आप बहुत ज़्यादा इसको कलरफुल, मतलब बहुत ज़्यादा डीप ब्राउन ना करें, अदरवाइज़ बालूशाही जो है वो काली दिखती हैं। और इस तरीके से चॉइस आपकी है, आप चाहें तो थोड़ा सा और कलर के लिए कर सकते हैं, बट ये सिक चुकी हैं। इसे मैं निकाल लेती हूँ एक जाली में। और इसे जाली में निकालने के बाद आपको वार्म लुक वार्म चाशनी में डालना है। जो चाशनी है बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होनी चाहिए, बालूशाही गर्म रहेगी, चाशनी हमारी रूम टेम्परेचर पे या वार्म सी रहेगी। और मैं डाल देती हूँ इसमें चाशनी में। और देखिए पतली ही है चाशनी, क्योंकि बालूशाही जो है तभी एकदम अच्छे से ऑब्जर्व कर पाएगी। बहुत गाढ़ी तार वाली चाशनी नहीं बनाना है आपको। इस तरीके से डाल देंगे और सेकेंड बैच जब तक फ्राई होगा तब तक वो बालूशाही को उसी में डिप करके छोड़ देंगे हम। तो सेकेंड बैच भी मैंने फटाफट से फ्राई कर लिया है। और इस देखिए पहला बैच जो है बढ़िया से रसीला सा हो चुका है, एकदम अंदर तक इसके अंदर रस गया है, एकदम हलवाइयों वाली रसीली सी जूसी सी बालूशाही बनके तैयार हुई है, मुंह में घुल जाने वाली। एकदम इतनी perfect recipe है कि आप एक बार बनाएंगे तो ये इतनी महंगी मिठाई बहुत जल्दी घर में बना के तैयार हो जाती है। मार्केट से आप इतनी महंगी महंगी मिठाइयाँ लाते हैं त्योहारों में, और त्योहारों में मिठाई लाना भी ज़रूरी होता है, तो घर पे बना लीजिए। थोड़ी सी मैदा से मैंने इतनी सारी बालूशाही बना के तैयार कर ली है, मुझे टाइम भी नहीं लगा, आधे घंटे में बन के तैयार हो जाती है। तो इतनी महंगी महंगी मिठाइयाँ मार्केट से क्यों लाना जब आप घर में बना सकते हो। और मुझे बालूशाही की सबसे अच्छी बात ये लगती है कि ये आराम से वीक भर आप इंजॉय कर सकते हो, ये ख़राब नहीं होती हैं, रूम टेम्परेचर पे आराम से आप खा सकते हो। तो मुझे सबसे अच्छी बात यही लगती है बालूशाही की कि इसे बना के आप रख सकते हो, आपको इंस्टेंट नहीं बनाना होता है और इंजॉय कर सकते हो कुछ दिनों तक। घर की एकदम परफेक्ट रसीली बालूशाही की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट पे बताना। चलिए इसे थोड़ा सा डेकोरेट कर लेते हैं सर्विंग के लिए। एकदम मार्केट वाला बनाने के लिए आप चाहें तो इसके ऊपर चांदी का वर्क लगा सकते हैं थोड़ा सा, और केसर के धागे डाल सकते हैं, या फिर ऊपर से थोड़ा सा नट्स को स्प्रिंकल कर सकते हैं ताकि ये एकदम मार्केट जैसी लगे। तो देखिए कितनी रसीली रसीली सी बालूशाही दिख रही है ना, पास से देखिए एकदम जूसी रसीली सी बालूशाही दिख रही है और बिल्कुल मार्केट वालों, मार्केट से भी अच्छी बालूशाही घर में बन जाती है अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो। इसके साथ ही मेरे चैनल पे आपको फेस्टिवल स्पेशल प्लेलिस्ट मिल जाएगी वीडियो के एंड में, उसे ज़रूर चेक करिएगा ताकि आपको बहुत सारी रेसिपी मिल सके। तोड़ के दिखाती हूँ अंदर तक कितनी रसीली गई है ये। ये देखिए बिल्कुल बालूशाही ने अंदर तक रस को पी लिया है, अंदर तक जूसी बनी है और बहुत ही ज़्यादा माउथ वाटरिंग बालूशाही बनके तैयार हुई है। तो आप भी बनाइए, कमेंट पे बताइएगा रेसिपी।